हेलो फ्रेंड चोती क्रेशिन में आपका स्वागत है आज देखिए अभी सर्दियां स्टार्ट होने वाली हैं हल्की फुल्की सर्दी हो भी रही है तो चलिए आज सोचा चलो हम आपको मौजाज जूता बनाना बताएं देखिए आज हम आपको बिना अंगुठे के मौजाज हम सुन्दर जिसको नहीं भी बनाना था विग में जो है वह भी इसको असानी से बना लेंगे कोई हाड नहीं है ना इसमें क्योंकि आज कल बचे शूज ज्यादा पहनते हैं तो शूज में गुठा नहीं होता तो चलता है चपल के साथ उंगुठे वाली चलती है वह हम अग पहने चोटे पहने शूज पहनते हैं तब यह जो उपर कुछ भी बना होता है फूल हो मोती लगा हो कोई कुछ भी हो तो वह हमारे पैर में चुबने लग जाता है इसलिए हमने एक्दम सिंपल सा फूल बनाया है जिससे देखने में देखी सुन्दर भी लगता है और आपक लगता कर सब्सक्रा इनल ओव लें मेंbung का यह करो है कि जिसको हेवे एकने फैने यह लगाको सकते हैं चाहे दो एसे इंग यह पर्वहरी से अगटो अब है इस दो अक देखिए हमने 10 नंबर की इसमें सिलाईय नहीं है आप अपने हिसाब से कोई भी कछ और कोई भी सिलाई ले सकते हैं हमने इसमें देखिए हम पंदे डालने के लिए अभी हम क्या करेंगे इसको ऐसे थोड़ा सा लूप बना लेंगे यहां से एक लूप बनाएंगे उसके हम उसको टाइट पकड़ेंगे अब यहां से क्या करेंगे आप देखिए हाथ के उपर उंगली जो हमने दो उंगलिया नहीं है इसके उपर हम डालके इसको उंगुठे से ऐसे बाहर निकाल लेंगे और इसको शिलाई पर डाल लेंगे यह देखिए अब ध्यान दीजी यह ती दो हम इसमें 50 फंदे दिखिए डालेगे बहुत ताइट नहीं है और यहां से नहीं तो ज्यादा टाइट नहीं दाले जाता है और बहुत धीले भी नहीं डालने है इसके हमने उनल सुंदर लगे इसलिए करोशिय का यहां पर लाइन लगा ती है और थोड़ा बहुत धीला रहे तो भी नहीं होता आप पहन के देख लीजिए बना के पहन के देखिए अगर धीला लगे तो इसी इसाबसे आप क्रोशिय से इसको बना लीजिए अब हम इसमें पचास फंदे बनाते हैं इसी तरह से हम पंदे बनाते जाएंगे यह देखिए बहुत सिंपल है जिसको बिलकुल भी सिलाईय चलानी नहीं आती है वो भी बना लेगा कोई हाड नहीं है दिखे हम इसमें पचास फंदे डालते हैं देखिए फ्रेंड्स हमने पचीस पचास फंदे डाल लिया है इसे डालने है ना बहुत लूज ना बहुत टाइट जब तक स्टार्ट करते हैं तब तक आप हमारे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और वेल आइकोन दबा दीजिए तांकि हमारी वीडियो आपको नौटिफिकेशन में मिलती रहे और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज सब्सक्राइब जुरूर कर दीजिए आप लोगों ने हमारी रुका सुनके कर दी होगी अगर नहीं की है किया है सब्सक्राइब तो जुरूर कर दीजिए और पूरी वीडियो देखिए बहुत सिंपल है कोई हार्ट बिलकुल भी नहीं अब देखिए हमने पचास और साथ नंबर के लिए बनाए है अगर आपका पैर बढ़ा है तो आप 50 के 55 कशक्ट फंते भी कर सकते हैं अगर 5 बनाना हैं तो 50 की जगह 45 भी बना सकते हैं पांच फंते आप आगे पीछे करके सांग के हिसाफ से बना सकते हैं यह दिखिएक अभी हम इसका यह जो बाला ब तो भी सब्सक्राइब करके एक सिधा कि अब हम हम हुंक एक उल्टा जो इसके बाद एक सीधा है कि दस नंबर की स्वाइब के हिसाफ से उनका इस अब ली है हमने उन बेवी भूल ली है यह पैरों की स्किन बहुत सॉफ्ट होती है पैनों को चलना पड़ता है ज्यादा हार्ट बूल होएगी तो चलने में चुबेगी और तकलीफ होगी इसके लिए हमने बेबी बूल लिए है एक्दाम सॉफ्ट बूल है हमारी और उसी के एकॉर्डिंग हमने सिलाइएं लिए आप भी आप उन्हें के हिसाब से लाइए ले लीजे और देखिए पहला हम से लाइए सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा ही बनाएं बहुत सिंपल है फ्रेंड्स बहुत सिंपल है कोई बिल्कुल हार्ड नहीं है कि हम अपने एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा करते हुए सलाही कम्प्लीट करेंगे इसमें भी हाथ आपको बहुत ज्यादा टाइट नहीं रखना है अगर आपके उन मोटी है थोड़ी से ज्यादा इससे ज्यादा मोटी है तो आप पचास की जगा पंतालीस फंदे भी डाल सकते हैं इसके लिए अगर उन इससे भी बारिक है आपकी तो पचास की जगा आपको पचास फंदे ऐसे भी डालना पड़ते हैं और सिलाईये भी फिर दस की जगा ग्यारा नंबर की सिलाईयों पर ही बनाएंगे उनके हिसाब से ही हम घाड रालते हैं और उनके हिसाब से ही हम सिलाई ये लेते हैं अभी हमने एक सिलाई पूरी की अब हम पहला फंदा ऐसे ही उतारेंगे दूसरा जो है अब हम उल्टे के उपर उल्टा और सीधे के उपर सीधा इसी तरह हम यह देखिए इस तरह भी हम अपना बॉर्डर बनाएंगे सीधा फंदा बनाने के लिए सिलाई हम बाहर की साइड में निकालते हैं बाहर की साइड निकालते हैं और धागयों को हम अपनी तरफ से ऐसे लेते हैं और उल्टी साइड में हम धागय जो है वो अपनी तरफ निकालते हैं और उपर से धागय लेके इसे करके निकालते हैं और दागे को ईदर से नहीं लेना है यहां से यह दिखो इसे उपर से लेना है और उंगली से दबा के इसको निकाल दीजिए और उल्टी साइड में देखी पहले हमने सीधे में इस तरह ली थी अब हम उल्टे में इस तरह ले रहें और इसको हम ऐसे करके हम और longer दालें चुछा सीदह अगया में कुछ नए के उपर से लेना है उप यह देख़ी जिखके कि यह सीदह होंगे कछे इसलाइँ बना लेगे फिर hmou को दिखाते हैं देखिए फ्रैंस हमने यह जो अपना बॉर्डर है एक साइड का पूरा कर लिया है यह देखिए हमने आठ सलाइए इसमें डाली है अब हम सीधी साइड में आ गए अब हमको कुछ नहीं करना है ना बढ़ाना है और ना ही कुछ घटाना है बस सीधा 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 हमको एक सलाइए उल्टी इसी तरह हम अपना थर्टी फोर सलाइए में डाल लेंगे हम में कुछ नहीं करना हम एक गम सिंपल आपको बता रहे हैं जो वीगनर्स हैं जिनको भी नहीं आता है वह भी फटा-फट से बना लेंगे और जो आप लोग जिनको आता है हम पहले भी कही त बता चुके हैं सौक्स का डिजाइन तो आप तो फेर बनाना जानते ही होंगे तो उनके लिए तो कोई हार्ड नहीं है जो विगनर्स हैं उनके लिए एक गम सिंपल है कि इस तरह हम एक शिलाई पूरी सीधी हमने पहले बॉर्डर बनाया एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा और उल्टी शिलाई में सीधे पर सीधा उल्टे पर उल्टा बनाया और अब हम बीच का है यह जो हमारा पूरा हिसा है यह जो हमारा पूरा हिसा है यह जो है ह यह हमारी पूरी सलाई सीधी हो गई हमको ना कोई घर बढ़ाना है ना गटाना है पचास के पचास फंदे ही हमारे रहेंगे अब हम यह पूरी सलाई पहला उतार लेंगे पहला हमको ना इदर स्टार्टिंग से बुनना है ना ही इस साइड की स्टार्टिंग से बुनना है पूरी इसी तरह हम 34 सिलाई डालके आपको बताते हैं अगर आपके पैर पतले हैं और चोटा नमबर बुन रहे हैं छे साथ की जगा पांच का बुन रहे हैं तो आप इसमें चार्श लाइए कम कर दीजिए तो आपका बराबर बन जाएगा अगर आप आठ जा नौ नमबर का बिन रहे हैं किसी का पैर भारी होता है तो 34 की जगा आप आठ नमबर के लिए आप कम से कम चार्श लाइए बढ़ा लीजिए अगर पैर हैवी है तो दोस लाइए और बढ़ा लीजिए और जितना भी आपका ये साइज है आप एक बात का प्लीज ध्यान रखिए जितना भ आठका है तो साथ ही बनाएए योगी बाद में ये वन है लूज हो जाती है लैदर तो है नहीं है यह उतने का उतना ही रहेगा यह भूल है भूल खिच जाती है इसके लिए आपको जितना भी साइज का नमबर बनाना हो इसे एक नमबर कम ही बनाइए तो अच्छा रह यह अभी हमारी एक सलाई हमारी सीधी हो गई अभी एक इसलाई उल्टी हो अब ऐसे 34 सलाई ये डाल के आपको फिर से बताते हैं तोन से बसे इसी तरह हम अपना सीधा उल्टा सीधा उल्टा बनाते जाएंगे दिखें, फ्रेंट्स यह हमने 34 सिलाइएं डाली हैं यह हमारा जह से लेके अब हमारा यह जो है यहां तक कंप्प्लीट हो गया है अब हम 34 सिलाइऑ इसमें डाले ते चंति ही इसमें डाले हैं अब हम यह वह आ और श्राइग का जैसे हम ने इस साइड में बनाया था इस सभी ऐसार और वाइब से आर्टेव्ला के आठाश़ भूर्ड के से विद्स इक को बिवा मैं पर करेंगे और हमारा गरम बोज़ा उनका तैयार हो जाएगा आप यह काम कर सकते हैं जैसे दिखी अगर आपको पैर देखना हो कि आपको आ रहा है कि नहीं तो आप यहां से दिखिए ऐसे पैर में रखके ऐसे करके देख लिए इस तरह से यहां तक आगया है यहां तक हमारा आ इसी तरह आप अपने पैर पे भी रखके देखनी जी कि आपको अगर लग रहा है कि यह चोड़ा यह अभी कम है तो उसके हिसाब से आप दोचा से लाइए जो डालनी हो आप और भी डाल सकते हैं हमने तो टोटल पचास घड़ डाले थे और पचास बतीस और चालीस और आठ फॉर्टी एड़ से लाइए हमारी हुए आठ हमने बॉर्डर डाला बत चौनतिस यह डाली और आठ ही हमने अब दूसरी साहीड Isso की दोनो साहीड के अमारे और दालेंगे तुमारे दोने साहीड के बॉर्डर कॉंप्ली हम एक यह डाइट साइड हैं राइट साइड में हैं राइट साइड grande के अचरी से एक एक में बनाए बनाएं और उसके उपर से निकाल दें और आप चाहें अगर ऐसे कर के बी आप उपर सिवय कर के भी निकाल सकते हैं यह इस तरह इए अप दो का बनाके एक-एक उसके उपर से निकाल देते हैं बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं करना हमको टाइट भी नहीं करना मिला लेना है कि दोनों साइड के जो हमारे फंदे हैं एक जैसे हो नहीं तो एक साइड लूज हो जाएगा और एक साइड टाइट हो जाएगा कि इसके लिए आपको दोनों साइड में एक जैसे ही रखना है इस तरह हम सारे फंदे अपने घटा लेंगे घटा के पुरे बताते हैं इसी तरह हम यह देखें कि बनाते बनाते आप इसको ऐसे नाप लीजिए यह देखें यहां से इसे नाप लें कि ज्यादा लूज ज्यादा टाइट तो नहीं हो रहा नहीं तो एक साइड फे बड़ा और एक साइड छोटा लगने लगेगा फिर उधेड के बनाना पड़ेगा पूरा यहां तक घटा के बताते हैं हमने यह सारे फंदे घटा दी है अब हम क्या करेंगे इनको ऐसे मिला के देखेंगे कि दोनों साइड हमारे एक जैसे ही होने चाहिए है कि दोनों साइड एक जैसे ही हो गाए है अब हम यहां पर यहां से हुई हम थोड़ा लंबा करके धागा यहां से काट देंगे कि हमने धागा काट दिया अब हमारे पास दोनों साइड में देखी धागे हैं अब हम क्या करेंगे पहले इनको आपस में मिलाएंगे अब हम यहां से इसको धागा डालेंगे यहां से यह किनारा है दोनों किनारे में लाके हम यह जो देखे पीछे वारा साइड है इसको सिलाई करेंगे इल्डि का हिस्सा हम सिलाई करेंगे यहां से एक यहां से दो बार सबस्क्राइब धा दंक निकालеспस्राइब झाले कि हमारा धागा आपका हो लेंए दागे कि अर एक वार यहां से लेंगे यहाँ जब फर्स्त फंद बिना बुनाएब उठाते हैं मेशल सिलाई के स्ट्राइड में तो हमारी ऐसे इस तरह से हमारे दोनों साइड में चेन बन जाती है तो इसको सिलाई में बड़ा अच्छा रहता है इस तरह हम साथ साथ में इसको सिलाई करेंगे इस वार में चेन जाती है के इस तरह से हमारी चैन जैसी हो जाती है और विछ बिना बने पहला पंदा उठाने का फाइदा है यह होता है कि फर्स्ट में घुझा में हमारी साइड अब यहां पर हम इसको दागे को पक्ता करें इस तरह से दिखें इस तरह से हमारी सिलाई कितने सुन्दर लागी अब हम यहां से इसको अंदर की साइड में करके इसको यहां से धागा तोड़ काट देंगे एक वर फिर से गाठ लगाएंगे ताकि कभी भी जो वारी जो सॉक्स की सिलाई है वह हमारी खुले ने इसको आप ऐसे निकाल के हम किनारे से काट दें इसी तरह हम इस साइड भी धागा डालेंगे में सुई में अब यहां से अब किनारे पर तोड़ा सा पका कर लिए इसको ज्यादा नहीं खेंचेंगे यहां से की मोटा हो जाए अब जितना हमने बॉर्डर बनाया है बॉर्डर तक हम इसको बनाई करेंगे एक बार इधर से और एक बार इधर से जहां तक हमारा बॉर्डर है हम वहां तक दुनों को एक जैसा ही रखेंगे यहां से अभी हम धागा इधर निकालेंगे और यहां से हम तक हम नजाएगे जैसे कच्छा धागा करते हैं इस तरह से हम यहां से एक-एक को यह दिखिए यहां से भी हम यहां से डालेंगे और यहां से इस तरह से भी हम इसको निकाल लेंगे इसको पहले खीन चुना नहीं है इसी तरह एक-एक-एक को हम ऐसे इसको डाल लेंगे इस तरह से कि इस तरह से हम इसको इस तरह करके पूरा यहां तक जहां तक हमने सिला है वहां तक अभी हम इसको निकालके अब हम क्या करेंगे अब हम इसको पूरा खेंच लेंगे यहां से इसको अच्छे से खेंच लेंगे तक हमारा बन जाए अब हम यहां पर इसको गाट लगा लेंगे यह ऐसे इसको करें अच्छे से गांट लगाएंगे कि मारी गांट खुले नहीं है इसको यह से दागा काट देढ़े देगे हैं यहां से दागा काट देढ़ें कि यहां से भी मारा इसे देखे यह से यह बराबर इसे पयर डालने को हो जाएगा अभी हम फिर से दागा डालेंगे कि अब यहां से इसको सिलेंगे कि अब कि अगलेंगी कि इस इसी तरह से ही शिलेंगी क्यों कि ए यह समसाथ साथ में के इस तरह से स्लावेज़ अब हमने जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, और तेरा, हमने जो सीधे फंदे हैं, हमने तेरा तक बिनाए, सिलाई किया है, सोली, अब हम यहां भी, तेरा तक हम सिलाई करेंगे, इसको, हमारे दोनों साइड, एक जैसे करके, हम यहां सिलाई करेंगे, यह देखें, हम यहां से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, हम यहां तक इसको, सिलेंगे, यह देखें, जा तो अगर आप धागा डालेजिए, जा कुछ सेफ्टी पिन डालेजिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, यह देखें, यहां पर भी हमारा तेरा कंप्लेट हुआ, अब हम यहां पर इसको, यहां से गाठ लगा लेंगे, आप चाहिए यह साइड का गिन लेजिए, यहां से हम से लाइके, एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, यह ग्यारा और यह बारा, ग्यारा तक हमने छोड़ा है, इस साइड में भी देखें, एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा हमने छोड़ दिया है, अब हम यहां पर इसको, गाठ लगा देंगे, ताकि यहां से, हमारी सिलाई, जो है, वो खुले ने, यहां से भी हम, ऐसे, उपर की साइड में, इस तरह से, इसके अंदर, हम पका कर देंगे, पूरा मॉझा करिंगे पूरा कर दिए अब यहां हम यहां कि अब यहां से सीधा करेंगे अब हमारे दोनों साइड एक जैसे हो गए हैं इसमें कोई राइट लेफ्ट नहीं होता है एक ही जैसे पैर होते हैं आप कोई भी किसी भी साइड में पहन लीजिए यह दिखे अब हम यहां पर इस तरह से इसकी बीडिंग करेंगे और फ्लावर बना के लगा के हम आपको दिखाते हैं क्रोशे के लिए हम पहले यहां ईएक हांट लगाएंगे हैं इस तरह चाहिए आप दो यहां से इसको स्टार्ट करें यह बहुत इसी है है 안녕 अब एक दो और तेन हमने दिखी फ्रैंट तीन चेन बनाई अब हम क्या करेंगी जहां हमने चेन बनाई है उसी में हम एक डबल क्रोश्य बनाएंगी बस इतना ही है हार्ड नहीं है फिर हम यहां पर इसको स्लिप स्टीच से जॉइंट करेंगी फिर हम यहां पर वापस से एक डबल क्रोश्य बनाएंगी और इसको फिर हम एक छोड़के जितना अमत यहां तक यह जाए उतना छोड़के एक दो और तीन है और एक बात है फ्रैंट अगर आप पहन के देख लीजिए अगर आपको यह चीज यह चीज लूज लगती हो तो आप इसको थोड़ा सैसे यह टाइट करके भी बना सकते हैं उसे क्या होगा कि आपके पैसे जो मौज़ा है सौक से वह निकलेगी नहीं इस तरह से सब आप इतना लास तक बना लिजिए एक दो तीन हाड नहीं है उसी में एक वार तीन चेन बनाने है और एक बार डबल क्रोश्य बनाना है और उसके कि इतना सही है कोई ज्यादा हाड नहीं है यह पूरा करके हम बताते हैं है देखिए हमने पूरा मौज़े पे इसकी बीडिंग कर दी है कितना सुंदर लगता है अब हम यहां लास्ट में इनको स्लिप से से ज्वाइन कर देंगे कि यहां चे भी धागा कर रखतेंगे अब है कि देखिए बीडिंग करने से मारा मौज़ा कितना सुंदर लग रहा है कि यह इसको भी हम धागे को अंदर की साइड में कर देते हैं कि इस तरह यहां से जो हमारा एक्स्ट्रा धागा है वह हम यहां से काट देंगे कि इस तरह हमारा यह मौचा देगा रहों कि पहले भी हम पहले भी हम आपको फुलावर बना के दिखाते हैं देखिए फ्रेंट जब हम यह फुलावर बनाएंगे देखिए छोटा से क्या करेंगे अभी इसमें वापस एक एक तो तीन चार पांच छे हमने चेन बनाई और इसको यहां पर इस तरह जोइंट कर लेंगे करें यहां से हम जोइन करें उसके बाद में दो तीन तीन चेन बनाई और एक जो अगे डबल क्रोश्य बनाए हुआ है तो यहां से हम में है स्लिप से इसको जोंट कर देंगे पिर एक, दो, तीन चेन बनाई उसके बाद वापस से एक, दो, एक, दो, तीन हमको खाले दो बार ही डबल क्रोशे बनाना है इसको इसको कर देंगे हम फिर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन उसके बाद फिर एक, डबल क्रोशे है उसके बाद दूसरा डबल क्रोशे है और फिर तीन चेन, एक, दो, तीन और यह वाली चेन को हम यहाँ इसके साथ जॉइन करतेंगे पिर से तीन चेन, एक, दो, तीन उसके बाद में हम दो डबल कुरूशे बनाएंगे इसमें एक और दो फिर तेन चेन बनाएंगे दो तेन यहाँ पर वापस जोईन कर देंगे और इसको धागा थोड़ा करके हम इसको जगा बना लेंगे एक दो तेन फिर दो डबल कुरूशे एक डबल कुरूशे बनाएं उसके बाद दूसरा डबल कुरूशे बनाएं फिर एक दो तेन चेन बनाएं और यहाँ हमने इसको जोईन किया यह दिखे अभी हमने पांच बार बना लिया अभी छटा बनाएंगे एक दो तीन इसको हम थोड़ा सा यहां खेंच देंगे ताकि हमारी जगा बन जाए एक दो एक दो और तेन एमटी से स्लिप स्री से इसको जोईन कर देंगे इस तरह से यह हमारा छोटा सा फूल त्यार होगे अब हम यहां पर चेन करके धागा काट देंगे अब हम क्या करेंगे इसमें सुई में धागा डालेंगे यहां से यहां से धागा डाला और यहां पर भी हम जैसे उसमें लगाया है ऐसे ही इसमें हम यहां पर सेंटर में ऐसे फूल लगा देंगे इसको जागा जो एक्स्रा है हमारा जो पहले वाला उसको अंदर कर देंगे ताकि मारा दागा दिखे नहीं यहां से इस तरह से हम यहां दिखी लगाने को आप कोई शो बटन भी लगा सकते हैं जा इसके उपर भी कोई मोती या कुछ है लगा सकते हैं लेकिन जब हम शूज पहनेंगे तो वो शूज पहनने के बाद वो चुपते हैं इसके लिए इसके उपर हलका सा चोटा सा ही कुछ बनाये जाए कि देखने में भी सुन्दर लगे और पहनने में भी आराम दायक हूं अगर हम बटन लगा देंगे तो बटन से वो मारे शूज पहनने से चुपता है कि उपर से जहां जा जिसको शूज से के साथ नहीं पहनना है उसका आप लगा सकते हैं कि बटन लगा दो जाप लावर मोटी लगा दो कुछ भी बना के आप लगा सकते हैं लेकिन अगर से उपर से शूज पहनने हैं देखिए यह मारा अभी हम नीचे बंद कर देंगी दियार हो गए हैं दिखिए कितने सुन्दर लग रहे हैं आप भी बनाइए पहनिए और हमको कॉमेंट करके बताइए कि आपको यह बनाने में कैसे लगे बहुत आसान है बहुत इजी है कोई हाड नहीं है तो चलिए आप हमारे चैनल को प्लीज लाइक करिए करिए और बेल आइकोन दबा दिजी ताकि हमारी वीडियो आपको नौटिफिकेशन में पहुंचती रहे है थैंक्स फॉर वाच्छिं में